हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं अंकित भाटी Rojgar with Ankit चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, संविधान हम ऑफलाइन पढ़ा रहे हैं तो सोचा कि जो चीज़ बोर्ड पे बताता हूं आप लोग को भी बता दूं उसको, ठीक है। तो ये आज जो स्ट्रक्चर लिखा है पूरा, ये संसद के बारे में आपको पढ़ाना है, जो बुक में दे रखा है यही सारे पॉइंट्स हैं संसद के बारे में। आपको लगेगा कि इसके अलावा कुछ और बचता नहीं है संसद में, ठीक है। और आपको भी मैं ये बोल रहा हूँ, जो इस बुक को हमारी वाली ले रखा है, येलो बुक, अंकित भाटी GK के नाम से मिल जाएगी आपको मार्केट में, तो उसमें आपको जो संसद का पोर्शन है या कोई भी और पोर्शन आगे का याद करना हो, राष्ट्रपति याद करना हो, उपराष्ट्रपति याद करना हो, आगे और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, विधानसभा याद करनी हो, विधानमंडल, तो आपको इस तरह से एक शॉर्ट नोट बनाने हैं। शॉर्ट नोट क्या है, हर लाइन का, इसमें हर लाइन है कि ये मैं आपको दिखाऊंगा भी कि भाई ये क्या है, तो उसका मैंने शॉर्ट, आप भी रफली ये काम करेंगे कि आपको ये परमानेंट याद हो जाएगा फिर। तो आप उसका एक हिंट लिखें और उसका आंसर खुद करें, पहले उसको पढ़ लें, फिर एक हिंट लिखें उनमें से हर लाइन का, फिर उसका आंसर खुद करें, तब आप देखना आपका संविधान इतना बेस्ट हो जाएगा, आपको बहुत इंटरेस्ट आने वाला है पढ़ने में, ठीक है। ये हर किसी की बता रहा हूं मैं, पूरा टॉपिक पहले पढ़ो, फिर उसके ऐसे नोट्स तैयार करो छोटे से रफली, ठीक है, क्योंकि आपको ही पढ़ना, किसी को पढ़ाना नहीं है, तो गंदी सी राइटिंग में पांच मिनट में बना दोगे सारे, और फिर उनके आंसर खुद करो, फिर देखो कितना अच्छा लगेगा आपको। अब जैसे मैं आपको बताता हूं तरीका क्या है, जैसे संसद <clears throat> अनुच्छेद उन्यासी के अंतर्गत है कि भारत में एक संसद होगी, ठीक है, संसद का गठन इस तरह से होगा, ठीक है। ये अनुच्छेद उन्यासी, हालांकि जो आर्टिकल या अनुच्छेद है वो हम बाद में पढ़ेंगे, तीन सौ पचानवे अनुच्छेद है हमारे पूरे संविधान में। आप क्या हो तो जी कोई चार सौ चवालीस कहेगा, कोई चार सौ पैंतालीस कहेगा, वो चार सौ चवालीस, तीन सौ छियानवे आप कहीं नहीं सुनोगे अनुच्छेद। अनुच्छेद तीन सौ छियानवे में क्या कोई पूछेगा नहीं, वो फिर चार सौ चवालीस कैसे हुए हैं, चार सौ पैंतालीस कैसे हुए हैं, वो ऐसे हैं, किसी में कै लग गया, किसी में ख लग गया बीच में, जैसे आप इक्यावन कै सुनते हो मूल कर्तव्य, तो वो तीन सौ छियानवेवां हो गया। बाकी गिनती में तीन सौ पचानवे ही आपको आज भी मिलते हैं, क्योंकि कई जगह एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि वर्तमान में अनुच्छेद कितने हैं, और चार सौ चवालीस वगैरह ये ऑप्शन ही नहीं होते, तीन सौ पचानवे ही आपको लगाना है, ठीक है। गिनती में तीन सौ पचानवे ही आज कहेंगे। बाईस भाग आप पढ़ते हैं संविधान के अंतर्गत हैं, और जब बना था मूल संविधान में बाईस भाग थे, आज आप पच्चीस भी कहते हैं कहीं कहीं, क्योंकि नौवें भाग का के भी है, ख भी है, ठीक है, एक और भाग है, तो तीन तीन के हम क्या क्या पढ़ते हैं, इसलिए वो 25 हो जाते हैं, बाकी हैं 22 ही भाग आज भी, ठीक है। तो इसलिए वो कंफ्यूजन दूर रखो अपने मन का कि भाई वो क्या कंफ्यूजन है, ठीक है। बात समझ में आ रही है? चलिए अब मैं कहता हूं संसद अनुच्छेद उन्यासी के अंतर्गत, क्योंकि देखो आर्टिकल अगर कोई यूं रटे कि अनुच्छेद एक से लेके मुझे तीन सौ पचानवे तक रटना है, आप रट नहीं पाओगे, कभी भी नहीं रट पाओगे। तो आप राष्ट्रपति आ रहा है, राष्ट्रपति संबंधित जो अनुच्छेद है उन्हें राष्ट्रपति में ही रट दो। संसद आ रहा है, संसद में से संबंधित जो अनुच्छेद है उसे संसद में ही रट दो। और सारे इंपॉर्टेंट नहीं अनुच्छेद, ना सारे कोई पूछेगा और ना वो उम्मीद करता है एग्जामिनर कि आपको सारे याद हैं, ठीक है। तो वो उन चीजों को जैसे रिलेटेड है, संसद से रिलेटेड है, तो आपको संसद वाले अनुच्छेद याद होने चाहिए जो मेन मेन है, सारे नहीं। संसद में भी बहुत सारे अनुच्छेद हैं, किसी में क्या है किसी में क्या है, तो वो मतलब मैं जब आर्टिकल पढ़ाऊंगा तब आपको बताऊंगा कि ये आपको याद करना है। चलिए <clears throat> तो मैं ये आपको बताने वाला हूं कि एक वृत्ताकार भवन, संसद क्या है, एक वृत्ताकार भवन है। ये किसका मतलब संसद की आकृति कैसी है अगर कोई पूछे तो आप कहेंगे वृत्ताकार। ऐसे आपने देखा भी होगा, टीवी में बनी रहती है, ठीक है। चलिए, संसद की नींव 12 फरवरी 1921 में पड़ी थी। बिल्कुल, संसद की जो नींव थी और वो रखी किसने थी, वो नक्शा किसने तैयार किया था, इसका नाम भी आ रहा है, वास्तुकार, जो नक्शा तैयार करे, ठीक है। जो मिस्त्री है वो उसका नाम नहीं है, कभी सोचो ये मिस्त्री था, तो ये है वास्तुकार, आर्किटेक्ट, ठीक है, जिसने वो नक्शा तैयार करके दिया था। लुटियंस व हर्बर्ट बेकर, हेबर्ट बेकर, ठीक है। एक दिल्ली में जहां पे भी संसद है, जहां भी राष्ट्रपति बैठता है, जहां भी पीएमओ है, जहां भी साउथ ब्लॉक, नॉर्थ ब्लॉक, जो हमारे ऑफिस हैं, मैं तो इसलिए बता रहा हूं सबको कि हम भी वहीं पे बैठते हैं। तो लुटियंस जोन बोला जाता है वो पूरा एरिया, ठीक है, इंडिया गेट से लेकर के और यहाँ पे ये संसद, ये सब मिले पड़े हैं, संसद, राष्ट्रपति भवन, पीएमओ, सब बिल्कुल आसपास हैं, ठीक है, एकदम सारी बिल्डिंग्स भिड़ी हुई हैं। तो उसको पूरे एरिया को लुटियंस जोन बोला जाता है, जो बिल्कुल मतलब बहुत सुरक्षित जोन माना जाता है, ठीक है। जब से ज्यादा, जब 2001 में संसद पे आक्रमण हुआ है तब से तो बहुत सुरक्षित है वो, ठीक है। तो संसद के तीन अंग, संसद के तीन अंग, तीन सत्र प्रतिवर्ष होते हैं। तीन अंग कौन-कौन से, पहले बता दूं कि संसद में तीन अंग होते हैं, एक तो लोकसभा, दूसरा राज्यसभा और तीसरा है राष्ट्रपति। संसद के तीन अंग आप बोलेंगे, राष्ट्रपति एक अलग अंग है, उसको हम बाद में पढ़ेंगे। लोकसभा एक अंग है, दूसरा राज्यसभा, उनके बारे में थोड़ा सा जान लेंगे लोकसभा राज्यसभा में क्या खास बातें हैं, ठीक है। तीन सत्र होते हैं, तीन सत्र, तीन सत्र हर साल होते हैं संसद के, अगर कोई विशेष सत्र ना बुलाया जाए, इनके अलावा विशेष सत्र बुलाया जा सकता है, ठीक है, विशेष आमंत्रण राष्ट्रपति बुला ले वो बात अलग है, ठीक है, लेकिन तीन ही सत्र संसद के होते हैं साल में। उन तीनों सत्रों का अगर मैं नाम बोलूं तो ऐसे ही आप तीन सत्र लिखो, तीनों के नाम लिखो, ऐसे आप एक शॉर्ट नोट बना रही है, आपका काम है, मैं ये सोच रहा हूं बस आपको इस तरह से लिखना है, आपको याद हो जाएगा अपने आप, लिखते ही याद हो जाएगा, चाहे आंसर लिखना या मत लिखना। तो सबसे पहला सत्र माना जाता है बजट सत्र। बजट सत्र साल के शुरुआत में सबसे पहले, जैसे अब साल चल रहा है तो अब बजट सत्र, ठीक है, बजट सत्र चलेगा। ये कब रहेगा? जब बजट के आसपास, मतलब फरवरी, मार्च, अप्रैल, उस टाइम पे सत्र चलता है, ठीक है। फिर आ जाता है इससे अगला मानसून सत्र। संसद इन सत्रों में ही बैठती है, तीन ही सत्र होते हैं, मानसून सत्र। और मानसून के बाद हमारे यहां आती है, मानसून कब होगा? जुलाई, अगस्त, वो मानसून सत्र का टाइम है, मानसून आता ही तब है हमारे यहाँ। फिर इसके बाद कौन सा सत्र आ जाता है? शीतकालीन सत्र, जो आप कहेंगे अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, तो शीतकालीन सत्र। तो तीन सत्रों में संसद होती है। कितने दिन के होते हैं सत्र, इसका कोई फिक्स नहीं है। अगर कोई बोले कि ये कितने दिन का है, ये ज्यादा लंबा भी हो सकता है, बीच में छुट्टी कर लें, आगे भी लगा सकते हैं, वही सत्र कंटिन्यू रख सकते हैं। तो ऐसा कोई ये नहीं है कि भाई ये होता है, बस घोषणा हो जाती है इतने से इतने तक ये सत्र चलेगा, ठीक है। चलिए, बात सही है, उम्मीद है कि इस तीनों सत्र आपको समझ में भी आ गए होंगे, प्रतिवर्ष होते हैं ये। चलिए, अब सत्र चलाने के लिए गणपूर्ति एक शब्द होता है कि सत्र तभी चल सकता है जैसे 545 लोकसभा में सदस्य वर्तमान में है, तो 545 के लिए यह जरूरी है कि उसकी गणपूर्ति हो तभी सत्र को आगे बढ़ाएं। कई बार आप देखते होंगे कि भाई ये थोड़ी है कि हर टाइम 545 बैठे मिलेंगे संसद में, कम से भी संसद चलती है। आपने देखा जीएसटी पास हुआ, ये हुआ, इतनी वोट, तो आप कहोगे बाकी सांसद कहाँ थे? तो बाकी सांसद हर टाइम हर संसद नहीं होता, सांसद नहीं होता सत्र में, तो मतलब गणपूर्ति होनी चाहिए, बस संसद का सत्र चलेगा। और गणपूर्ति क्या होती है? 50 सदस्य, 50 भी नहीं, मैं कहूंगा एक बटे दस, पचास नहीं कह सकते, एक बटे दस जो कुल संख्या है, 545 मैक्सिमम संख्या का लिया जाता है, पांच सौ बावन मैक्सिमम सदस्य हो सकते हैं, तो उसका एक बटे दस या तो पचपन सदस्य हो या एक बटे दस हो, जो भी इनमें ज्यादा होगा वो गणपूर्ति मानी जाएगी, ठीक है, पचपन या एक बटे दस। बात समझ में आई? राज्यसभा की भी एक बटे दस है, ढाई सौ का एक बटे दस यानी पच्चीस सदस्य वहां होना चाहिए हर, तभी राज्यसभा का सदस्य सदन चल सकता है, ठीक है। वो होती है गणपूर्ति। चलिए आगे वर्ड आएगा तो गणपूर्ति में गणपूर्ति बता देंगे। आगे बात करते हैं लोकसभा।
लोकसभा और देखिए दो चीजें हैं, ये लिखा कम है कोई बात नहीं, ये मैं ऐसे लिखना था, लोकसभा और इधर है राज्यसभा, इन दोनों के बारे में इन पॉइंट्स पे बात करूंगा, ठीक है। तो सदस्य संख्या लोकसभा में कितनी होती है, वही चीज मैं कहना चाह रहा हूं, 545 है वर्तमान में। वर्तमान में देखिए यहां पे वर्तमान तो नहीं लिखा है तो मैं कहूंगा सदस्य संख्या अधिकतम यानी पांच सौ बावन हो सकती है और ये 250 हो सकती है, अधिकतम है ये, अधिकतम। लेकिन एक संविधान में संशोधन हुआ और अब 2026 तक निश्चित हो गई है ये सदस्य संख्या, ठीक है। और वो शायद छियासीवां संविधान संशोधन है या चौरासीवां है, चौरासीवां है। चौरासीवां संविधान संशोधन दो हज़ार चार दो में हुआ। 2002 में उससे ये निश्चित हो गया कि वर्तमान में जो संख्या है 545 और यहां पर 245, ये अब 2026 तक फिक्स कर दी गई है, इसको कोई छेड़ेगा नहीं, क्योंकि नहीं तो फिर से वापस परिसीमन आयोग बैठेगा, फिर से पूरी बाउंड्री तय की जाएंगी, यहां तक का ये एमपी, यहां तक का ये एमपी। देखिए एमपी का क्या क्षेत्र है, इसको तय कौन करता है कि एमपी का इतना क्षेत्र है, इस एमएलए का ये क्षेत्र है, ठीक है भाई। होता है ना ऐसा कि एमपी का क्षेत्र ये दो जिले हैं, तीन जिले हैं, इसमें इतना आएगा, ये एरिया दूसरे एमपी के क्षेत्र में आएगा, इसको तय कौन करता है? ये परिसीमन आयोग होता है, जो अब 2026 के बाद ही बैठेगा, तो इसके लिए तब तक फिक्स हो गई है, ठीक है। ये सीटें अब घट बढ़ नहीं सकती, तो 2026 तक 545 फिक्स है, मैक्सिमम ये हो सकती है, ठीक है। चलिए अब ये मैक्सिमम की बात ही खत्म हो गई है, तो ये हो सकती थी पर अब तो यही रहेंगी, अब इसको कोई छेड़ने वाला नहीं है। सदस्य न्यूनतम आयु, इनके सदस्यों की न्यूनतम आयु लोकसभा की 25 वर्ष। मैं बता रहा हूं ये सब चीजें आप अपने आप लिखो, देख देख के किताब में पॉइंट टू पॉइंट, और ये खुद भरो तो आपको लगेगा कि वाकई में हमारी बहुत अच्छे संविधान हम पढ़ रहे हैं। तो इन चीजों को खुद लिखो जो मैं लिख रहा हूं। तो इसका सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु 25 वर्ष और इसका सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु 30 वर्ष, ठीक है। तो प्रधानमंत्री बनने के लिए अगर कोई बोले न्यूनतम आयु क्या है तो वो 25 वर्ष भी कह सकते हो, 25 वर्ष ही आप कहोगे। आप कहो अगर वो राज्यसभा से, प्रधानमंत्री लोकसभा का सदस्य हो या राज्यसभा का, किसी का भी चलेगा, पर एक सदन का सदस्य होना जरूरी है। बात आ रही है समझ में? अगर इससे है तो उसकी उम्र 30 वर्ष है, अगर वो लोकसभा से है तो प्रधानमंत्री बनने की न्यूनतम उम्र 25 वर्ष है। इसलिए हम फिक्स नहीं कह सकते कि वो क्या है, ठीक है। चलिए, राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा में कितने सदस्य चुने जाते हैं? तो आप कहेंगे दो, और वो भी एंग्लो इंडियन। एंग्लो इंडियन मतलब आंग्ल भारतीय, जो भारतीय ना हो तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि जो विदेशी लोग भारत में रह रहे हैं, ठीक है, इस टाइप का। चलिए, आंग्ल भारतीय। और दूसरा कौन इसमें? बारह। ये कौन लोग होते हैं? जो कला साहित्य विशेष योगदान भारत में उन्होंने दिया होगा तो उनको बना दिया जाता है, ठीक है। जैसे बिरजू महाराज हैं, बहुत आप फेमस हैं अपने क्षेत्र में, तो उनको बना सकते हैं, कला में है वो अपने में, ठीक है। तो इस तरीके से इनको बनाया जाता है। आगे कार्यकाल, कार्यकाल लोकसभा का पांच वर्ष, एक ही बार ऐसा हुआ है आज तक कि छह वर्ष रहा है कार्यकाल। छह वर्ष किया गया था, बढ़ाया गया था, इमरजेंसी लगी हुई थी, पांचवी लोकसभा का कार्यकाल छह वर्ष रखा गया था, 1975 में खत्म होना था, वो छिहत्तर तक चल गया था, ठीक है, छिहत्तर में खत्म होना था या सतहत्तर तक चल गया था, आप ऐसा मान सकते हो। तो इमरजेंसी थी देश में, तो उस टाइम पे बयालीसवां संविधान संशोधन जो किया गया था उसमें वो संशोधन किया गया था कि लोकसभा का कार्यकाल छह वर्ष का कर लो, ठीक है। चवालीसवां फिर दो साल बाद हुआ उन्नीस सौ अठहत्तर में, फिर बोल दिया गया अब पांच साल ही रहेगा लोकसभा का कार्यकाल, तो दो साल बाद ही वो वापस ले लिया गया था डिसीजन, ठीक है। तो बात समझ में आई। तो एक बार छह वर्ष का भी हुआ है कार्यकाल, तो वो पांचवी लोकसभा का हुआ था, ये भी आपका क्वेश्चन बनता है। और ये सॉरी छह वर्ष, हाँ इसका राज्यसभा का छह वर्ष ये बोल लो, ठीक है, छह वर्ष कार्यकाल लोक राज्यसभा का हो जाएगा। स्थायी अस्थायी निम्न उच्च ये कौन से सदन है? तो आप बोलते हैं स्थायी सदन कौन सा है, तो आप राज्यसभा को बोलेंगे। स्थायी, स्थायी या मतलब ये अस्थायी टेम्परेरी, हाँ ये अस्थायी सदन है, तो अस्थायी सदन कोई पूछा जाए लोकसभा है, ठीक है। उच्च सदन कोई पूछे राज्यसभा है, निम्न सदन कोई पूछे लोकसभा। बच्चे अक्सर उल्टा कर देते हैं, तो उच्च ये है, ठीक है, उच्च ये माना गया है, स्थायी भी ये माना गया है, ठीक है। अब स्थायी आप कहो कि भाई पावर तो लोकसभा की ज्यादा होती है, बात भी सही है क्योंकि वो जनता के द्वारा प्रतिनिधि चुने गए हैं। फिर राज्यसभा के प्रतिनिधि को कौन चुनता है? ये आपके एमएलए वगैरह ही इस पे वोट डालते हैं, आप लोग नहीं डालते हो राज्यसभा के सदस्य चुनने के लिए, ठीक है। तो आप देखते हैं स्थायी अस्थायी इन दोनों सदनों की बात बिल्कुल आपके दिमाग में क्लियर हो। निम्न और उच्च कौन सा है ये आपके दिमाग में एकदम क्लियर रहना चाहिए। तो राज्यसभा के कुछ अपने विशेष अधिकार हैं। उच्च क्यों है, क्यों इसको रखा गया, वो एक अलग बात है, पर इस पे अपने ऐसे अधिकार भी हैं इसके पास जो लोकसभा के पास नहीं है, ऐसे अधिकार भी हैं, उन अधिकारों की भी मैं बात करूंगा आगे, ठीक है। आगे बात करते हैं प्रथम अध्यक्ष।
लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष जीवी मावलंकर रहे थे और उपाध्यक्ष भी कभी-कभी पूछ लेता है कि लोकसभा के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे, तो ये तो जीवी मावलंकर प्रथम अध्यक्ष थे, जीवी मावलंकर। उपाध्यक्ष थे अनंत सैनम, ठीक है, अनंत सैनम इसके उपाध्यक्ष रहे हैं लोकसभा के पहले, ये भी आपको याद रखना है, बुक में लिखा हुआ है सब, ठीक है। तो जिसके पास बुक है उसको ना तो कोई पीडीएफ बनाने की जरूरत है ना नोट करने की कोई जरूरत है, पर सीखो सिर्फ इतना क्योंकि आपको ऐसे याद करना है चीजों को, ठीक है। आगे राज्यसभा के प्रथम अध्यक्ष वही होंगे। देखिए राज्यसभा का अध्यक्ष कौन होता है? उपराष्ट्रपति। हमेशा राज्यसभा का अध्यक्ष उपराष्ट्रपति होता है, तो प्रथम अध्यक्ष कौन रहे होंगे? जो प्रथम उपराष्ट्रपति रहे होंगे, कौन थे? Sarvepalli Radhakrishnan, doctor S Radhakrishnan, S Radhakrishnan ये इनके प्रथम अध्यक्ष थे। आगे अध्यक्ष का चुनाव कौन करता है, कैसे होता है? तो लोकसभा का अध्यक्ष का चुनाव कौन करता है? लोकसभा के सदस्य। लोकसभा का अध्यक्ष कभी शपथ नहीं लेता है, ये याद रखना। क्योंकि क्यों नहीं लेता है, इसका कारण है। इसका कारण यह है क्योंकि जब लोकसभा का वो अध्यक्ष बनाए तो अध्यक्षता की कोई शपथ नहीं लेगा, क्योंकि वो लोकसभा का अध्यक्ष लोकसभा का ही सदस्य होता है और सदस्य लोगों ने सबने एक साथ शपथ ले ली है, तो दोबारा शपथ नहीं लेगा, तो वो सदस्यता के रूप में शपथ लेता है। और लोकसभा का अध्यक्ष कभी वोट भी नहीं डालता है। आप याद रखेंगे कि जैसे अभी देखा जीएसटी के पक्ष में वोट, इसके विपक्ष में वोट, तो ये वोट क्यों नहीं डालता है? ये इसलिए नहीं डालता है जब टाई हो जाए, बराबर बराबर हो जाए, सिर्फ तब इसको वोट का अधिकार होगा, तभी तो महत्व है इसकी वोट का। ये बताओ, जब वो पहले ही जीत रहे हैं तो किधर भी डाल दे, क्या फर्क पड़ रहा है? तो ये वोट ही तब डालेगा, तब देखो कितना बहुमूल्य वोट होगा, ठीक है। तो इसका वोटिंग तभी होती है जब बराबर बराबर पक्ष में भी उतने ही, विपक्ष में भी उतने ही। अब ये जिधर गया उधर काम हो जाएगा, ठीक है। चलिए, अध्यक्ष का त्याग पत्र, देखिए हाँ, अभी राज्यसभा के अध्यक्ष का चुनाव बताने की जरूरत नहीं है, उपराष्ट्रपति होता है। राज्यसभा के अध्यक्ष उपराष्ट्रपति होता है, उसका चुनाव कौन करता है? दो चीजें करती हैं, कौन? लोकसभा के सदस्य और विधानसभा के सदस्य हैं, ठीक है। लोक राज्यसभा के नहीं, लोकसभा के, सॉरी, लोकसभा राज्यसभा दोनों के सदस्य, विधानसभा के नहीं। विधानसभा और विधानमंडल के सदस्य सिर्फ राष्ट्रपति के में भाग लेते हैं, ठीक है। लोकसभा राज्यसभा के सदस्य उपराष्ट्रपति के में भी भाग लेते हैं। बात समझ में आ गई, ठीक है। दोनों में फर्क ये है। अध्यक्ष का त्याग पत्र लोकसभा के अध्यक्ष का त्यागपत्र लोकसभा अध्यक्ष किसको देगा? उपाध्यक्ष को। याद रखना लोकसभा का एक उपाध्यक्ष भी होता है, जैसे अनंत शयनम पहले थे, अब कौन चल रहे हैं वो ध्यान कर लेना, वो करंट में मैं भी लिखवा दूंगा। तो लोकसभा के अध्यक्ष का त्यागपत्र लोकसभा उपाध्यक्ष को देता है, लोकसभा उपाध्यक्ष को, और उपाध्यक्ष अपना त्यागपत्र दे वो लोकसभा अध्यक्ष को देगा। सेम यहां है, यहां क्या है, ये उपाध्यक्ष को नहीं देता, ये उपराष्ट्रपति है, तो उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को देगा, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को देगा। इनका ऐसे है क्रॉस, ठीक है। यहां उपाध्यक्ष को नहीं देगा, ठीक है, यहां उपाध्यक्ष को नहीं, ये उपराष्ट्रपति है तो बहुत बड़ी चीज है, तो वो राष्ट्रपति को देगा, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को। बात समझ में आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक होता है वित्त और धन विधेयक, ये 110 112 के आसपास इसका विधेयक है, कोई अनुच्छेद है, ठीक है। 110 में भी यही, 111 में भी, 112 में भी यही है सब। वित्त विधेयक की बात किसी में परिभाषा है, किसी में वो है। तो वित्त और धन विधेयक कहां पेश किए जाएंगे, अनुच्छेद में हमारे में आर्टिकल में लिखा हुआ है। वित्त विधेयक क्या होगा वो परिभाषा दी गई है पहले अनुच्छेद 110 में, फिर 112 में कि कहां पेश किया जाएगा। तो वो जो पेश किया जाएगा पहले कहां पेश किया जाएगा, तो हमेशा याद रखना वित्त विधेयक लोकसभा में पहले पेश किया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत मतलब पूछा भी गया है अब तक। तो वित्त विधेयक पहले पेश कहां किया जाएगा, हमेशा लोकसभा में। अब इसको चूंकि देखो कोई भी विधेयक है दोनों सदनों में जाता है, तो ये जाएगा राज्यसभा में भी, लेकिन राज्यसभा को ये पास करना ही पड़ेगा, राज्यसभा बाध्य है। तो जब कोई धन विधेयक जाता है लोकसभा में जाता है सबसे पहले, लोकसभा से फिर वापस राज्यसभा में आएगा। अब राज्यसभा में जब जाएगा तो राज्यसभा अगर इसको पास ना भी करना चाहे तो सिर्फ चौदह दिन की देर कर सकती है, चौदह दिन, चौदह दिन की देर कर सकती है बस। चौदह दिन रोक के अपने पास रखेगी, लेट कर देंगे, ठीक है। ये काम है, ये पावर है बस राज्यसभा को, ठीक है, वरना पास तो इनको करना पड़ेगा। तो पावर तो लोकसभा की ज्यादा हुई आपको लगा, बिल्कुल। और फिर लेकिन स्थायी सदन दूसरा है, उच्च सदन दूसरा है, ठीक है। तो स्थायी है, स्थायी क्यों है वो? स्थायी इसलिए है राज्यसभा क्योंकि जो राज्यसभा कभी भंग नहीं होती है, याद रखना, राज्यसभा कभी भंग नहीं होती है और लोकसभा भंग हो जाती है। और जब हर पांच साल में लोकसभा भंग होती है, कई बार, एक बार छह साल में भी हुई है पांचवी लोकसभा, ठीक है। तो लोकसभा हर पांच साल में भंग होती है, राज्यसभा कभी भंग नहीं होती है, क्योंकि राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल एक साथ कभी खत्म ही नहीं होता।
ठीक है, एक साथ देखिए भंग कब होती है कोई चीज, आज बने पांच साल बाद एकदम कार्यकाल खत्म, इलेक्शन नहीं हुए तो भंग ही चल रही है, कार्यकाल तो खत्म हो गया, लोकसभा सदस्य अब आप हो ही नहीं, या तो उससे पहले इलेक्शन करा लो तब भी भंग मानी जाएगी। जब क्या लग जाता है हमारे यहाँ आचार संहिता भंग है उस टाइम पे, ठीक है, तो लोकसभा उस टाइम पे भंग, इलेक्शन कमीशन के हाथ में सारी पावर आ जाती है, ठीक है। तो भंग का मतलब समझ गए क्यों है ये, ये अस्थायी क्यों है, ये बात भी समझ गए। लेकिन राज्यसभा के हर दो साल में एक तिहाई सदस्य संन्यास ग्रहण करते हैं, मतलब अवकाश ग्रहण करते हैं, वो रिटायर हो जाते हैं, छह साल उनके पूरे हो जाते हैं। वो कैसे, जैसे मान के चलो दो सौ चालीस सदस्य, दो सौ पैंतालीस ना मान के दो सौ चालीस मान लेता हूं, अस्सी अस्सी सदस्य ऐसे मान लो, ठीक है, दो सौ पैंतालीस मान लेना, इक्यासी इक्यासी बयासी बयासी आ जाएंगे, क्या हो गया, क्योंकि बारह तो वैसे भी राष्ट्रपति चुनता है, तो वो तो एक अलग ही बात है, वो भी ऐसे ही चुनते हैं वैसे हर दो साल में उनके तीन कर चार चुन लिए ऐसे करके, ठीक है। तो ये क्या होता है, एक तिहाई सदस्य हैं ये, तो ये तो जैसे अभी मान लो बनाए हैं, बनाए ये तो अभी ताजा बने हैं, इनको दो साल हो चुके हैं, इनको चार साल हो चुके हैं। अब क्या हुआ, दो साल बाद क्या होगा आप खुद बताओ, दो साल बाद ये तो ताजा बने और जो जिनका छह था वो रिटायर कर दिए भी, ठीक है। अब ये जो ताजा बने हैं दो साल बाद ये दो हो जाएगा इनका, इनका चार हो जाएगा, इनका छह, अब ये चले जाएंगे, अब क्या होगा अस्सी वाले और आ जाएंगे अस्सी, और फिर इनका जीरो हो जाएगा। दो साल बाद फिर ये दो, फिर ये चार, फिर ये छह, ये चले जाएंगे। तो एक तिहाई सदस्य हर दो साल में रिटायर होते चले जाएंगे। बात समझ में आ रही है? वो इस कंडीशन पे चलता रहता है, तो ये कभी भंग ही नहीं होगी, इसमें हमेशा बने रहेंगे सदस्य। बात समझ में आई? इसलिए क्या सदन है, स्थायी सदन है। चलिए, बहुत सही चल रहा है काम। धन विधेयक बात समझ में आ गई है। साधारण विधेयक क्या है, अब आप ध्यान देना, साधारण विधेयक की बहुत इंपॉर्टेंट बात बताऊंगा। साधारण विधेयक पहले पेश कहां किया जाता है, ये क्वेश्चन बहुत बार आया है। वित्त विधेयक का तो आया ही है। साधारण, साधारण विधेयक, विधेयक क्या है, बिल। ये तो मनी बिल है और ये सिंपल है, मतलब साधारण बिल है। तो इसको, इसको पहले कहां पेश किया जाएगा, अगर कोई पूछे सवाल तो आप कहेंगे लोकसभा या राज्यसभा, किसी में भी, जिसमें चाहो उसमें पेश कर दो, ठीक है। तो जीएसटी जैसे आया, आप चाहो, या जम्मू कश्मीर का था तो आप चाहो तो राज्यसभा में पहले पास करा लो, आप चाहो तो लोकसभा में पहले। देखिए जैसे आप जम्मू कश्मीर का तीन सौ सत्तर हटाने का, तो पहले कहाँ पेश किया गया कोई बताएगा? राज्यसभा में पहले पेश किया गया था चार को, और पांच को फिर लोकसभा गया था, क्योंकि उनको शक था कि राज्यसभा से शायद ना हो, पहले यहीं कोशिश कर लेते हैं, लोकसभा से तो करा ही लेंगे, ठीक है, क्योंकि उनका बहुमत ज्यादा था, हालांकि बहुमत राज्यसभा में भी है अब, तो ठीक है। तो अब साधारण विधेयक कहीं भी पहले पेश किया जा सकता है, ठीक है। और रोकने का क्या चक्कर है इसको, ये एक सदन में रुक कर रह सकता है, छह माह तक रोक सकता है, ठीक है। इसको राज्यसभा कहो या लोकसभा कहो, छह महीने तक रोका जा सकता है ये, ठीक है। चलिए बात समझ में आ गई, ठीक है। और छह महीने का हो या अगले सत्र तक भी रोक सकता है, ठीक है। चलिए फिर उसके बाद कैंसिल भी किया जा सकता है। यह है साधारण विधेयक की बात। अब एक आता है अनुच्छेद 108, बहुत इंपॉर्टेंट अनुच्छेद है अनुच्छेद 108। बुक पढ़ना अब अब आपको लगेगा कि हमें सब कुछ याद है और एक भी पॉइंट दोबारा पढ़ना पड़ जाए तो बता देना, और ऐसे नोट करके एक बार खुद लिख लेना आंसर, बहुत मजा आएगा। अनुच्छेद 108 ये है संयुक्त अधिवेशन का अनुच्छेद है, संयुक्त अधिवेशन का। संयुक्त अधिवेशन से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। संयुक्त अधिवेशन क्या होता है पहले तो ये देख लो। संयुक्त मतलब दोनों अधिवेशन साथ साथ, अधिवेशन किसका? लोकसभा का और राज्यसभा का, ठीक है। तो ये 108 अनुच्छेद जो है इसके अंतर्गत ये राष्ट्रपति इस संयुक्त अधिवेशन को बुलाता है। ये पूछा जाता है संयुक्त अधिवेशन कौन बुलाता है, तो राष्ट्रपति। क्यों बुलाता है ये तो पता है आपको, राष्ट्रपति बुलाता है, अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करेगा। मान लो दोनों सदन साथ साथ बैठे हैं, लोकसभा में अलग अध्यक्ष था, राज्यसभा में अलग अध्यक्ष है, तो लेकिन उनकी अध्यक्षता कौन करेगा? लोकसभा अध्यक्ष। उपराष्ट्रपति पे इतना टाइम नहीं है, वो तो कह रहा है मैं नहीं, ठीक है, वो उसकी मर्जी है, नहीं रहना मैं अध्यक्ष, वो बड़ा है उससे, ठीक है। उपराष्ट्रपति बड़ा होता है लोकसभा अध्यक्ष से, तो लोकसभा अध्यक्ष इसकी अध्यक्षता करेगा, ठीक है। जब भी दोनों सदन एक साथ आएंगे, बुलाएगा कौन? हमेशा याद रखना राष्ट्रपति। अध्यक्षता कौन करेगा? लोकसभा अध्यक्ष, ठीक है। दोनों क्वेश्चन किस अनुच्छेद के अंतर्गत बुलाया जाता है? 108। अब सवाल उठता है क्यों बुलाया जाता है? साधारण विधेयक ये जो था, देखो वित्त विधेयक में कोई विवाद नहीं हो सकता, कुछ हो ही नहीं सकता, चौदह दिन रोकेगा। दोनों सदनों में कोई विवाद हो सकता है क्या? बताओ आप। लिखी हुई है लोकसभा, लोकसभा की पावर ज्यादा है, चौदह दिन रोक ले, विवाद खत्म, तेरी पावर है यूज कर ले, ठीक है। राज्यसभा से ये बोल देगा कोई विवाद नहीं होना, लेकिन साधारण विधेयक पर वो रोक के बैठा है, वो कैंसिल भी कर सकता है, अगले सत्र तक रोक सकता है, तो इनमें आपस में विवाद हो जाता है, ठीक है भाई क्यों नहीं भेज रहे हो। तो जब दोनों सदनों में विवाद हो जाए तो इनका मुखिया इनको जो है बुला करके उस विवाद को सुलझाएगा, मुखिया है राष्ट्रपति, ठीक है। तो राष्ट्रपति कब इनको बुलाता है? जब दोनों सदनों में आपसी मतभेद हो गया है, और मतभेद होता है साधारण विधेयक के ऊपर, वित्त पर नहीं, याद रहेगी बात। चलिए ठीक है, आगे बात करते हैं लोकसभा के बारे में। लोकसभा में पहले आम चुनाव उन्नीस सौ इक्यावन बावन में हुए थे, बिल्कुल याद होना चाहिए आपको। पहला सत्र लोकसभा का तेरह मई उन्नीस सौ बावन को चला था, लोकसभा का पहला सत्र। राज्यसभा का गठन गठन पूछ लिया जाता है, दोनों साथ साथ चल रहे हैं, देख लो। राज्यसभा का गठन पहले हो गया लोकसभा से, लोकसभा का गठन यहां है, आम चुनाव लोकसभा के होते हैं, राज्यसभा के नहीं। तो आम चुनाव चुनावों के बाद गठन हुआ यहां कि भाई आ जाओ आ जाओ, बैठा लिए सब गठन। और ये 3 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को इसका गठन पहले हो गया था। उच्च सदन ऐसे भी आप बोल सकते हो, पहली काम, पहले काम इसमें हुआ, ठीक है। तब इसका नाम काउंसिल ऑफ स्टेट्स था, ठीक है, काउंसिल ऑफ स्टेट्स, क्योंकि ये स्टेट की काउंसिल थी, स्टेट्स के एमएलए वगैरह नहीं तो वोट किया था, तो स्टेट ऑफ काउंसिल के नाम से जाना जाता था। बाद में इसको राज्यसभा, राज्य माने स्टेट, तो वहीं से नाम निकल के आया ये राज्यों की सभा, ठीक है। बात समझ में आ गई। चलिए, संसद की सदस्यता खत्म हो जाती है 60 दिन में। ये किसकी होती है, ये बस मैंने शॉर्ट हिंट लिखा है। संस-, एक सांसद की सदस्यता, सांसद, सांसद लिखा, सांसद की सदस्यता कब खत्म होती है? सांसद की सदस्यता कब खत्म होती है? मान लो देखो मैंने आपको अभी बताया 545 हर टाइम नहीं मिलते, ठीक है, तो एब्सेंट रहते हैं। ऐसे कोई कितने दिन भी एब्सेंट रह सकता है, अपने घर लौट सकता है क्या सांसद? वो जाए ही ना, नहीं, उसको संसद में जवाबदेही उसकी होती है और वो बताएगा जाकर के कि भाई मैं नहीं आ पाऊंगा इतने दिन। अगर वो नहीं उसने बताया और 60 दिन निकल गए तो उसकी सदस्यता रद्द कर दी जाती है, ठीक है। उसको 60 दिन बगैर बताए वो एब्सेंट नहीं हो सकता संसद से। बात समझ में आ गई। तो ये क्वेश्चन बनता है कि एक मतलब कितने दिन की वो अवधि है, ठीक है, जिससे उसकी सदस्यता रद्द हो जाएगी, कितने दिन की वो अवधि है जब वो बगैर बताए सदन से एब्सेंट हो। चलिए, जिस भी संसद, आपको राज्यसभा का हो तब भी, हाँ किसी भी सदन का हो, लोकसभा तथा राज्यसभा दोनों में चयनित होने पर, अगर कोई आदमी ऐसा है कि वो दोनों में चयन हो गया, लोकसभा में भी राज्यसभा में भी, दोनों में चुन लिया गया है, तो वो उसको 10 दिन के भीतर उसको एक सदस्यता छोड़नी पड़ेगी। अगर उसने नहीं छोड़ी, समझ के चलना, उसने नहीं छोड़ी तो उसकी लोकसभा की सदस्यता रद्द होगी या राज्यसभा की, यह भी बुक में लिखा हुआ है। तो याद रखना, क्योंकि लोकसभा में तो वो चुन के आया प्रतिनिधियों को, तो उसकी सदस्यता नहीं रद्द करते, हमेशा उच्च वाले की ही रद्द होती है, याद रहेगी बात। तो राज्यसभा की ही रद्द होगी, दोनों में जो उच्च है उसकी रद्द होगी, याद रखना ये बात, ठीक है। अब देखो ऐसा भी होता है लोकसभा और एक बार तो लोकसभा का सदस्य या राज्यसभा का सदस्य, सेंटर में संसद का सदस्य, और इधर भी चुन लिया जाए मान लो विधानसभा का या विधान परिषद का, विधानसभा का या विधान परिषद का सदस्य चुन लिया जाए, एमएलए या एमएलसी, तो उसकी अगर उसने नहीं कोई सी कैंसिल, या तो वो खुद कैंसिल करा ले, अगर उसने कैंसिल नहीं कराई तो उसकी कौन सी सदस्यता रद्द होगी? ऊपर वाली, मतलब लोकसभा या राज्यसभा वाली सदस्यता उसकी चली जाएगी, विधानसभा या विधान परिषद वाली बची रहेगी। तो याद रखोगे ना, ऊपर वाली सदस्यता रद्द होती है। ठीक है, चलिए वही, और इस सब में उसको दस दिन का ही टाइम दिया जाता है। देखो वही बात आ रही है, संसद और विधान परिषद दोनों में से, विधान परिषद या विधानसभा, विधानमंडल कहिएगा इसको, विधानसभा हो या विधान परिषद, ठीक है। तो दरअसल में विधान परिषद ही कहना ठीक है, क्योंकि विधानमंडल में तो जब वो लोकसभा का सदस्य से अपना पहले त्यागपत्र देगा तब एमएलए का चुनाव लड़ सकता है, वैसे लड़ ही नहीं पाएगा। तो विधान परिषद में एमएलसी यूं ही चुन लिए जाते हैं, ठीक है। मान लो राज्यपाल ने यूं ही नाम दे दिया हो, ठीक है, तब दिक्कत हो जाएगी उसको। विधान परिषद और लोकसभा या संसद का किसी भी सदन का सदस्यता हो तो उसकी कौन सी सदस्यता जाएगी? अगर उसने दस दिन के भीतर या तो वो खुद त्याग दे कि भाई मैं इसका नहीं रहना चाहता, मुझे ये चाहिए, लिखित में देना पड़ेगा उसको, ठीक है, तो बात सही है, फिर तो वो उसका ही बना रहेगा जिसका है, ठीक है, जिसका वो चाहता है। अगर दस दिन में उसने जवाब दाखिल नहीं किया तो फिर उसकी सदस्यता जाएगी, ठीक है, कौन सी जाएगी? ऊपर वाली, ऊंची, ठीक है। सबसे लंबी लोकसभा कौन सी चली आज तक, वो मैंने बार बार बोल रहा हूं। एक ही सदन में दो सीट जीतने पर, जैसे मान लो प्रधानमंत्री जी लड़े थे, मोदी जी वाराणसी से भी लड़े थे और गुजरात में एक जगह थी वहां से भी लड़े थे, ठीक है। अब एक ही सदन में लोकसभा में दो सीट उन्होंने जीत ली, तो एक सीट को उनको छोड़ना पड़ेगा दस दिन के अंदर अंदर, ठीक है, नहीं तो एक सीट की सदस्यता नहीं, एक नहीं, उनकी दोनों सीटों की सदस्यता रद्द हो जाएगी। क्यों नहीं तो एक की कौन सी रद्द करें, दिक्कत है, उच्च तो है ही नहीं कोई सी भी, ठीक है। तो तब क्या होगा उस स्थिति में, अगर दस दिन के अंदर उन्होंने नहीं छोड़ी तो उनकी दोनों सदस्यता रद्द है, दोनों ही सीट पर रद्द। ये क्वेश्चन है बड़े इंपॉर्टेंट, बड़े गहराई के, क्योंकि क्या
विधानमंडल में चौदह दिन दे रखा।
किसमें, इसमें
दूसरे वाले में संसद तथा विधानमंडल दोनों।
विधान परिषद में भाई ये चौदह दिन है शायद, देख लेना एक बार चेक करके, हो सकता है चौदह ही है, चलो चौदह कर लेना भाई इसको। जब क्योंकि दो अलग अलग संसद, एक संसद हो गया एक राज्य का हो गया, उस टाइम पर चौदह दिन के अंतर्गत उसको करना पड़ेगा। बाकी इन दो में दस ही है, इसमें भी दस है और इसमें भी दस है, ठीक है, याद रहेगी बात। कौन सी सदस्यता रद्द होगी सब बुक में लिखा हुआ है, मैंने तो यहाँ शॉर्ट नोट में लिखे हैं बस, ठीक है। चलिए आगे, लोकसभा में एससी की कितनी सीटें रिजर्व हैं? रिजर्व आप देखते हो ना कई बार आपके यहाँ की सीट एससी में चली गई, वो ऐसा नहीं है कि फिक्स है वहीं की एससी में रहेगी, कहीं की भी आ जाती है एससी में, प्रधानी की भी आ जाती है, ठीक है, गांव में, ठीक है, वही चीज एससी की रिजर्व है चौरासी, वो कहीं की भी हो सकती हैं, ठीक है। एसटी की सैंतालीस सीट, तो फिर वो एससी का ही कैंडिडेट रहेंगे वहां पे, और कोई कैंडिडेट खड़ा नहीं हो सकता क्योंकि वो रिजर्व सीट है। दोनों सदनों में गणपूर्ति, दोनों सदनों में गणपूर्ति क्या होती है? कुल सदस्य संख्या का एक बटे दस। वो मैं पहले ही बता चुका हूं गणपूर्ति क्या है। सदन चलाने के लिए गणपूर्ति आवश्यक होती है। मतदान की आयु आपको पता होना चाहिए। अगर उन्नीस सौ नवासी से पहले बात करूं तो मतदान की उम्र 21 वर्ष होती थी। 21 वर्ष। इकसठवां संविधान संशोधन हुआ उन्नीस सौ नवासी में, उसके बाद 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष का आदमी अब वोट डाल सकता है, आदमी, लड़की, औरत जो भी है, ठीक है। तो अब 18 वर्ष कब से हुई है अगर कोई पूछे तो उन्नीस सौ नवासी से, उससे पहले 21 साल का लोग वोट डालते थे, ठीक है। बात समझ में आ गई। चलिए आगे। मंत्री परिषद लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है। मंत्री परिषद ये भी पूछा जाता है क्वेश्चन कि किसके प्रति उत्तरदायी, लोकसभा के, राज्यसभा के, प्रधानमंत्री के, किसके, ऐसे ऑप्शन बना देगा। तो आप याद रखना कि मंत्रिमंडल पूरा ही उत्तरदायी होता है लोकसभा के प्रति, लोकसभा के प्रति। और ऐसा कौन सा अनुच्छेद कहता है? अनुच्छेद 75, ठीक है। तो दो तीन अनुच्छेद बड़े इंपॉर्टेंट आए हैं। संसद होगी उन्नीस उन्यासी, संयुक्त अधिवेशन 108 और एक ये अनुच्छेद 75 आया है, मंत्री परिषद लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है। और 110 बारह मैंने बोल दिया है वित्त विधेयक का। हाँ हाँ, राज्यसभा लोकसभा के भी अपने अनुच्छेद हैं 80 इक्यासी की, भाई रोज राज्यसभा होगी लोकसभा होगा, ठीक है। चलिए, तो लोकसभा का 80 है, नहीं राज्यसभा का है, हाँ पहले उच्च का आएगा फिर निम्न का आएगा, बात सही है। राज्यसभा के विशेषाधिकार, राज्यसभा के वो मैं बता रहा था ना कि कुछ विशेष अधिकार उसके पास होते हैं राज्यसभा के, तो वो यही हैं। राज्य सूची पर कानून बनाने की पहल, राज्य सूची के विषय होते हैं, केंद्र सूची के भी होते हैं, राज्य सूची के होते हैं। राज्य सूची में कौन सा विषय आएगा कौन सा नहीं आएगा ये राज्य तय नहीं करता, राज्यसभा तय करती है, ठीक है। लोकसभा का भी नहीं होता इसमें ज्यादा रोल, ठीक है। तो राज्यसभा ही इसकी पहल करेगी, शुरुआत करेगी, फिर बाद में लोकसभा में जा सकता है। विधेयक तो बनेगा ही फिर, ठीक है, और विधेयक तो जाना पड़ेगा लोकसभा में भी। तो पहल का मतलब पहले इसमें, और तो अनुच्छेद दो सौ उनचास में ये विशेषाधिकार इनको दिया गया है, ठीक है, इसको बदल नहीं सकते। अखिल भारतीय सेवा के सृजन का अधिकार, अखिल भारतीय जो सेवाएं हैं, ठीक है, जो बड़ी बड़ी सेवाएं आप सोच लीजिए, एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज, आईएएस, यूपीएससी वगैरह, इनका जो सृजन है वो राज्यसभा के द्वारा ही किया जाता है। अनुच्छेद 312 उनमें कोई भी चेंजेस लाना है तो सब पहले इनसे ही होंगी। तो ये एक दो विशेष अधिकार इनके पूछे जाते हैं, वो राज्यसभा के यही हैं दोनों, ठीक है। आगे बात करते हैं राज्यसभा सदस्य जो अब तक प्रधानमंत्री, देखिए लोकसभा से ही हैं सारे, बस चार प्रधानमंत्री ऐसे हैं जो राज्यसभा से हैं। कौन कौन से हैं वो, उनके नाम आपको याद होने चाहिए।
दो का नाम तो आई सही है, इंदिरा गांधी और आई के गुजराल, मतलब इंद्र कुमार गुजराल और इंदिरा गांधी, दो हो गए। मनमोहन सिंह अभी बने थे तो वो भी राज्यसभा के ही सदस्य थे, कहीं से उन्होंने इलेक्शन नहीं जीता था, दोनों बार राज्यसभा के सदस्य रहे। और एक चौथे और हैं, कोई बताएगा? एच डी देवगौड़ा। तो एच डी देवगौड़ा वो चार ही प्रधानमंत्री ऐसे हैं आज तक जो राज्यसभा के सदस्य रहे हैं, जैसे इलेक्शन जिन्होंने नहीं लड़ा था कहीं भी लोकसभा से। ठीक है, बात समझ में आई? चलिए आगे बात करते हैं। सबसे लंबे रहने वाले लोकसभा अध्यक्ष कौन है? बलराम जाखड़। बल था इसलिए लंबे टाइम तक रहे, ऐसे याद रख लो। तो बलराम जाखड़ डरा के ही रह लिए लोगों को, ठीक, बलराम जाखड़। आगे लोकसभा अध्यक्ष जो राष्ट्रपति भी रहे, नीलम संजीव रेड्डी। ये राष्ट्रपति, इनके टाइम पे दूसरे चरण की मतगणना करानी पड़ी थी, वो दूसरा चरण क्या है वो मैं आगे बताऊंगा, तो ठीक है। क्या निर्व, हाँ सॉरी, नीलम संजीव रेड्डी तो निर्विरोध चुने गए थे, हाँ, पर ठीक है, वो शायद दूसरे रहे होंगे, मेरा ध्यान गलत है। लोकसभा अध्यक्ष जो राष्ट्रपति रहे, ये बता चुका हूं मैं, यही बताया ना, हाँ, नीलम संजीव रेड्डी। प्रथम दलित लोकसभा अध्यक्ष कौन रहे हैं? क्या नाम है? दिखाओ मुझे, मेरे नाम ही समझ में नहीं आ रहा, इतना ढेर तुम्हें सब याद है और मुझे याद ही ना। बाल योगी, हाँ, जी एम बाल योगी, ठीक है, जी एम बाल योगी प्रथम दलित लोकसभा अध्यक्ष थे, तो जी एम बाल योगी याद रख लेंगे। नेक्स्ट है प्रथम महिला लोकसभा अध्यक्ष मीरा कुमार, ठीक है। और सबसे ज्यादा देखिए मैंने नहीं बताया कि लोकसभा की सीट सबसे ज्यादा किस राज्य में है, आपको पता होना चाहिए, यूपी में अस्सी। और केंद्र शासित प्रदेश में सबसे ज्यादा किस में है? हमारे साथ के आप तो नौ केंद्र शासित प्रदेश हो रहे हैं, पर कोई बात नहीं, याद रख लो, उनकी अभी तय नहीं हुई है कि कौन कितनी सीट रहेंगी। तो दिल्ली में सात, ठीक है। अब राज्यसभा की सबसे ज्यादा राज्य में किसमें है? उत्तर प्रदेश। राज्यसभा की सीट कितनी? इकतीस। और किस राज्य में, किस केंद्र शासित प्रदेश में सर्वाधिक सीटें हैं राज्यसभा की? तो फिर दिल्ली आ जाता है तीन सीट, और किसी में राज्यसभा की तीन सीट नहीं मिलेंगी आपको। चलिए, उम्मीद करता हूं सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। अब संसद आप पढ़ना, आपको सब कुछ याद मिलेगा।